नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे ugc net hindi kahani के अंतर्गत दुलाई वाली कहानी के ऊपर, जिसकी लेखिका हैं बंग महिला। बंग महिला की एक कहानी आपके पाठ्यक्रम में और लगी है, जिसके ऊपर हमने चर्चा कर ली है, चंद्रदेव से मेरी बातें। उस कहानी का हमने कहानी पाठ भी किया है। कहानी से रिलेटेड जितने भी तरीके के प्रश्न पूछे जा सकते हैं उनके ऊपर भी हमने चर्चा की है। उम्मीद है कि आप सभी ने उस वीडियो को जरूर देखा होगा। उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे दुलाई वाली के ऊपर। इस कहानी का हम पाठ करेंगे और इससे रिलेटेड परीक्षोपयोगी तथ्यों पर भी हम एक नज़र डालेंगे। तो चलते हैं, बात करते हैं कि जब हम दुलाई वाली कहानी को पढ़ते हैं तो हमें किन-किन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए, किन-किन तथ्यों को अपने मन मस्तिष्क में रखना चाहिए। तो की पॉइंट्स की बात करें तो सबसे पहले इस कहानी का प्रकाशन कब हुआ था, तो इसका प्रकाशन हुआ 1907 ईस्वी में। अगर इसको हम संवत में ध्यान रखें तो संवत 1964 में इस कहानी का प्रकाशन हुआ। यह कहानी सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। सरस्वती पत्रिका के भाग 8 संख्या 5 में इसका प्रकाशन हुआ। हिंदी कहानी की पहली कहानी पर जो भी विवाद हुआ है या फिर जिस पर आलोचकों ने अपने अलग-अलग मंतव्य दिए हैं, तो हिंदी कहानी की पहली कहानी के दौड़ में भी दुलाई वाली कहानी शामिल रही। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास आप पढ़ेंगे तो उसमें उन्होंने हिंदी की पहली कहानी के अंतर्गत छठवें नंबर पर दुलाई वाली कहानी को रखा है। दुलाई वाली कहानी का मूल्यांकन करते हुए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसको भाव प्रधान कहानी कहा है और साथ में ये मौलिक कहानी के अंतर्गत भी आती है। तो ये कुछ की पॉइंट्स हैं जिनको कि आप बिल्कुल ध्यान में रखिए। इस कहानी के अगर शीर्षक पर हम नजर डालें तो दुलाई वाली आपके मन में जरूर आना चाहिए कि आखिरकार इसका अर्थ क्या है। इसका अर्थ है रोईदार चादर या फिर सामान्य रूप से चादर भी लगा सकते हैं। दुलाई का अर्थ है चादर। इस कहानी में कई स्थानों का जिक्र किया गया है। काशी, दशाश्वमेध, गोदौलिया, मुगल सराय, मिर्जापुर, इलाहाबाद, सिकरौल स्टेशन, नैनी इत्यादि जगहों का नाम इसमें आया हुआ है, क्योंकि बदलते हुए पैटर्न में इन जगहों को पूछते हुए पूछ लिया जाता है कि किस कहानी से संबंधित है। अगर हम बात करें इस कहानी में कौन-कौन से स्त्री पात्र आए हुए हैं, तो उसमें आप देखेंगे कि मुख्य रूप से जानकी देई, सीता, ये दो स्त्री पात्र के रूप में है। जानकी देई और सीता दोनों बहन हैं। सीता छोटी है, 10 वर्ष की बालिका के तौर पर इसका जिक्र किया गया है। पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में आप देखेंगे तो ये सवाल पूछा जा चुका है कि सीता कितने साल की है, इसकी उम्र पूछ ली गई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जानकी देई दुलाई वाली कहानी की मुख्य पात्र है और सीता उसकी सहायक पात्र के तौर पर है। दोनों का आपस में क्या संबंध है? बहन का संबंध है।
इसके बाद पुरुष पात्रों पर हम बात करें तो वंशीधर, नवल किशोर, दो इसमें पुरुष पात्र मुख्य रूप से हैं। वंशीधर जानकी देवी का पति, यानी कि जानकी देवी और वंशीधर दोनों दंपत्ति के तौर पर हैं। नवल किशोर का जो जिक्र यहाँ पर आता है, नवल किशोर वंशीधर के मामा का लड़का है। दूर के रिश्तेदार में इसका जिक्र किया गया कि दूर के नाते में ये ममेरा भाई के रूप में आया हुआ है। नवल किशोर और वंशीधर को आपको ध्यान में रखना है। इसमें कहानीकार ने रेल यात्रा के दौरान इस कहानी को लिखा है। रेल यात्रा शुरू हुई है काशी से इलाहाबाद। ये भी कई बार प्रश्नों में पूछा जा चुका है कि दुलाई वाली में रेल यात्रा किस जगह से किस जगह तक पूरी की गई है, तो आपको ध्यान में रखना है काशी से इलाहाबाद। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य पात्र हैं जिसमें चार प्रौढ़ा ग्रामीण महिलाएं हैं और एक लाठी वाला है। इन सभी का भी जिक्र इसमें किया गया है। तो प्रिय विद्यार्थियों, दुलाई वाली कहानी से रिलेटेड जो की पॉइंट्स थे, पात्र योजनाएं थी, स्थान योजनाएं थी, इस कहानी का अर्थ क्या है, इसके बारे में हमने बात कर ली है। और बाकी चीजें क्लियर होंगी जब हम कहानी पाठ करेंगे। कहानी पाठ के दौरान आप भी अपने मन में इस कहानी को जरूर पढ़ते हुए जाइएगा, क्योंकि उंगली पकड़ते हुए आप इस कहानी को पूरा पढ़ जाएंगे। अंत में आपको पता चलेगा कि ये दुलाई वाली आखिर है कौन। बाद में पता चलेगा कि ये नवल किशोर है। तो हो सकता है कि बदलते हुए पैटर्न में पूछ लिया जाए कि दुलाई वाली आखिरकार कौन था। ठीक है, तो चलते हैं, हम बात करते हैं। ये जो कहानी है ये शुरुआती दौर की कहानी है, दो मित्रों की कहानी है और साथ में उनकी पत्नियां भी हैं और जगहों का जिक्र हमने बता दिया हुआ है। तो कहानी की शुरुआत कैसे होती है, हम अब चलते हैं उस पर बात करते हैं। शुरुआत हो रही है काशी जी के दशाश्वमेध घाट पर स्नान करके एक मनुष्य बड़ी व्यग्रता के साथ गोदौलिया की तरफ आ रहा था। एक हाथ में एक मैली सी तौलिया में लपेटी हुई भीगी धोती और दूसरे में सुरती की गोलियों की कई डिब्बियां और सुंघनी की एक पुड़िया थी। उस समय दिन के ग्यारह बजे थे। गोदौलिया की बाईं तरफ जो गली है उसके भीतर एक और गली में थोड़ी दूर पर एक टूटे से पुराने मकान में वह जा घुसा। मकान के पहले खंड में बहुत अंधेरा था, पर ऊपर की जगह मनुष्य के वासोपयोगी थी। नवागत मनुष्य धड़धड़ाता हुआ ऊपर चढ़ गया। वहां एक कोठरी में उसने हाथ की चीजें रख दी और सीता सीता कहकर पुकारने लगा। तो ये पहला पैराग्राफ आप देख रहे हैं तो आपके मन में वाराणसी।
का जरूर ध्यान आ रहा होगा। और अगर आपने वाराणसी की यात्रा की होगी तो दशाश्वमेध घाट, गोदौलिया का जो ट्रैफिक जाम है या फिर जो भीड़ भाड़ इलाका है और जो बनारस की गलियां हैं और जो बनारस के लोगों की खास विशेषताएं रही हैं कि आ, हाथ में सुरती, पान, ठीक है, डिब्बियां, ये सब है। तो यहाँ पर कहानीकार बंग महिला ने पूरा वातावरण आपके सामने रख दिया है कि काशी के दशाश्वमेध घाट के आसपास का ये इलाका है, वहां पर एक मनुष्य है, वो बहुत व्याकुल है, सामान्य स्थिति में नहीं है, बड़ी व्यग्रता के साथ गोदौलिया की तरफ से आ रहा है। और क्या वहां पर दिखाई दे रहा है कि उसके हाथ में एक मैली सी तौलिया है, एक हाथ में, दूसरे हाथ में सुरती की गोलियों की कई डिब्बियां और सुंघनी की एक पुड़िया थी। और ये वक्त कब का है? वक्त ग्यारह बजे का है। अब गोदौलिया की तरफ जब वो जाता है, उसके बाईं तरफ एक गली है, उसके भीतर वो प्रवेश कर जाता है। और जहां प्रवेश करता है वो बहुत अच्छा मकान नहीं है, बल्कि टूटे से पुराने मकान में वह जा घुसा। और जहां घुसता है उसके पहला, उसका जो पहला खंड है वहां पर अंधेरा है और वहां पर वो नहीं रुकता है, बल्कि उसके ऊपर जाता है जहां पर उसके रुकने की जगह है। वासोपयोगी था, मतलब वो वहां पर रह सकता था, वास कर सकता था। ये जो मनुष्य है ये धड़धड़ाता हुआ ऊपर चढ़ गया और वहां एक कोठरी में उसने हाथ में जो भी चीज रखा हुआ था, डिबिया रखा था, भीगी हुई तौलिया रखा था, वो सभी चीजें रख दिया और किसी को बुला रहा है जिसका नाम है सीता। सीता को बुला रहा है और सीता सीता कहकर पुकारने लगा। अब जब पुकार रहा है तो क्या होता है, क्या है कहती हुई एक दस बरस की बालिका आ खड़ी हुई। तब उस पुरुष ने कहा, सीता जरा अपनी बहन को बुला ला। अच्छा कहकर सीता गई और कुछ देर में एक नवीना स्त्री आकर उपस्थित हुई। उसे देखते ही पुरुष ने कहा, लो हम लोगों को तो आज ही जाना होगा। जो उसके व्याकुलता का जो क्षण है, ये वाक्य कहीं न कहीं उसको बता रहा है। क्यों व्याकुल है? लग रहा है कि उसको जाना था कभी और, लेकिन अचानक जो प्लान बना है वो अभी बना हुआ है, इसीलिए उसमें व्यग्रता है। सीता को पुकारता है, सीता अपनी बहन को बुला कर लाती है। ये सारी बातें मैंने ऊपर की पॉइंट्स में आप सभी से कर ली है। और जो नवीन स्त्री आती है, मतलब जो नई महिला आती है, यानी कि उस पुरुष की वो पत्नी है, और उसे कहता है वो कि लो हम लोगों को तो आज ही जाना होगा। इस बात को सुनकर स्त्री कुछ आश्चर्ययुक्त होकर और झुंझला कर बोली, आज ही जाना होगा? यह क्यों? भला आज कैसे जाना हो सकेगा? ऐसा ही था तो सवेरे भैया से कह देते। तुम तो जानते हो कि मुंह से कह दिया, बस छुट्टी हुई। लड़की कभी विदा की होती तो मालूम पड़ता, आज तो किसी सूरत जाना नहीं हो सकता।
ये पति पत्नी का जो संवाद है इसको बिल्कुल आप ध्यान में रखिए। यहाँ पर पति जैसे ही बात को कहता है कि हमें आज ही तड़के जाना होगा, लेकिन पत्नी इस चीज को सुनकर आश्चर्यचकित हो रही है, आश्चर्य के बाद झुंझला रही है। आप अपने माता-पिता या फिर पति-पत्नी का जीवन जी रहे होंगे तो ये सारी जो भाव प्रधान घटनाएं घट रही हैं इसको आप जरूर महसूस किए होंगे। झुंझला कर कहती है कि आज ही जाना होगा। यह क्यों? क्योंकि इसके दिमाग में तो है कि कल जाना है या फिर आगे जाना है, और करे कि भला आज कैसे जाना होगा, ऐसा ही था तो सवेरे ही बोल दिए होते, और तुमको क्या है, तुमको तो खाली मुंह से बोलना है और बस छुट्टी हो गई। और जो आगे वाक्य है वो बड़ा ध्यान देने वाला है कि लड़की कभी विदा की होती तो मालूम पड़ता, लड़की कभी विदा की होती तो मालूम पड़ता, आज तो किसी सूरत जाना नहीं हो सकता। लड़की की विदाई आप लोगों ने देखा होगा, लड़की की विदाई सामान्य विदाई नहीं होती है, बल्कि उसकी एक तैयारी की जाती है। तो ये कहानी है। आगे है कि तुम आज कहती हो हमें तो अभी जाना है, बात यह है कि आज ही नवल किशोर कलकत्ते से आ रहे हैं। कहानी में ये थोड़ा सा यहाँ पर परिवर्तन हो रहा है, घटनाओं का परिवर्तन हो रहा है। नवल किशोर एक नया पात्र यहाँ पर आ रहा है। वो कहाँ से आ रहा है? कलकत्ते से आ रहा है। आगरे से अपनी नई बहू को भी साथ ला रहे हैं। सो उन्होंने हमें आज ही जाने के लिए इसरार किया है। इसरार मतलब आग्रह किया है, ठीक है। और आग्रह कैसे किया जाता है? आग्रह का मतलब होता है हठ पूर्वक कि नहीं आज ही चलना है, आज ही चलना है। और ये आग्रह किन दो व्यक्तियों के बीच में होता है? जिनसे आपका व्यवहार मित्रवत होता है। नवल किशोर और आगे आपको पता चलेगा जिस व्यक्ति की बात हो रही है उसका नाम है वंशीधर। वंशीधर और नवल किशोर आपस में भाई तो हैं लेकिन मित्रवत व्यवहार है। नवल किशोर कलकत्ते से आ रहा है और साथ में अपनी बहू को भी लेकर आ रहा है, यानी अपनी पत्नी को लेकर आ रहा है, और उसने आग्रह किया है कि आज ही चलेंगे, हम सब लोग मुगल सराय के साथ ही इलाहाबाद चलेंगे। क्या निर्णय लिया गया कि मुगल सराय एक स्टेशन है जिसका कि नाम वर्तमान समय में बदल गया है। क्या बदल गया है आप लोग जान गए होंगे, ठीक है। लेकिन कहानी 1907 की है, तो उस समय इस स्टेशन का नाम मुगल सराय था, अब दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन हो गया है। अगर आपने बनारस की थोड़ी बहुत यात्रा की होगी तो मेरी बातें आपके दिमाग में बहुत जल्दी से जा रही होंगी। तो यहाँ पर बात क्या हुई कि हम सब लोग मुगल सराय के साथ ही इलाहाबाद चलेंगे, ऐसा निर्णय लिया गया है। उनका तार मुझे घर से निकलते ही मिला, इसी से मैं झट नहा धोकर लौट आया। जहां वो आराम से नहाता धोता, लेकिन जैसे ही तार आया वो जल्दी से नहा धोकर आया कि मेरा मित्र आ रहा है। बस अब करना ही क्या है, कपड़ा वपड़ा जो कुछ हो बांध बूंद कर घंटे भर में खा पी कर चली चलो। जब हम तुम्हें विदा कराने आए ही हैं तब कल के बदले आज ही सही।
अब यहाँ कहानी का पूरा रूप खुलकर सामने आ रहा है, यानी वंशीधर जो है वो बनारस में अपनी पत्नी की विदाई कराने के लिए आया हुआ है। जाना है कल, लेकिन उसके मित्र का अचानक तार आता है कि नहीं आज ही चलेंगे, तो वो कल के बदले आज ही जाने को तैयार है। बात समझ में आ रही होगी आप लोगों को। और हाँ, यह बात है, नवल जो चाहे करावें, क्या एक, एक ही गाड़ी में न जाने से दोस्ती में बट्टा लग जाएगा? ये जानकी देवी कह रही है कि हाँ भाई नवल की बात है, तुम नवल को अपना मित्र मानते हो, तो वो जो भी चाहे करावें, करावें शब्द पर जोर दें। कई बार जब मन मुताबिक बातें नहीं होती हैं तो लोग बोलते हैं कि फला करा रहा है। तो यहाँ पर जानकी देवी को यही लग रहा है कि अगर नवल नहीं आता तो मैं कल आराम से तसल्ली के साथ अपने ससुराल जाती, लेकिन ये नवल का कराया धराया सब कुछ है। और आगे का वाक्य देखिए, करे कि क्या एक ही गाड़ी में न जाने से दोस्ती में बट्टा लग जाएगा? अब तो किसी तरह रुकोगे नहीं, जरूर ही उनके साथ जाओगे, पर मेरे तो नाकों में दम आ जाएगी, पर मेरे तो नाकों दम आ जाएगी। मुहावरा का भी प्रयोग किया गया है। क्यों, किस बात से? उनकी हंसी से, और किससे? जानकी देवी नवल किशोर की हंसी से काफी भयभीत होती है, उसको पसंद नहीं। आप देखेंगे इस कहानी में बताया गया कि कोई जरूरी नहीं है कि सबकी हंसी पसंद आए। बहुत सारे मित्रों को आपने देखा होगा हंसते हुए, लेकिन कुछ की हंसी पसंद आती है, कुछ की हंसी पसंद नहीं आती है। और हमारे तो कई विद्यार्थी कमेंट्स करते हैं कि सर आपको हमने कभी हंसते हुए नहीं देखा, तो पढ़ाते हुए अगर मैं हंसूंगा तो पढ़ाऊंगा कब? तो प्रिय विद्यार्थियों, हंसने का वक्त अलग होता है। यहाँ पर जानकी देवी को जैसे ही पता चला कि नवल किशोर आने वाला है, यानी कि वो नवल किशोर से पहले से भी परिचित है और उसकी हंसी उसको बिल्कुल पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है? वो कहती है उनकी हंसी से और किससे, हंसी ठट्ठा भी राह में अच्छी लगती, उनकी हंसी मुझे नहीं भाती। एक रोज मैं चौक में बैठी पुड़िया काढ़ रही थी कि इतने में न जाने कहां से आकर नवल चिल्लाने लगे, ए बुआ ए बुआ, देखो तुम्हारी बहू पुड़िया खा रही है। नवल किशोर जो है और जानकी देवी का जो आपस में संबंध है, भाभी और देवर का संबंध है। तो अक्सर आप देखते हैं कि भाभी और देवर का संबंध थोड़ा सा हास्य व्यंग्य वाला होता है। तो यहाँ पर नवल किशोर कभी अपने बुआ के घर यानी वंशीधर के घर आया हुआ है और अपनी भाभी को छेड़ते हुए एक बार जब वो खाना बना रही थी तो कह रहा है कि ये जो पूड़िया काट रही है ये चुपके से खा भी रही है, यानी छेड़ रहा है उसको। तो कह रही है कि उनकी जो हंसी है वो कहीं रास्ते में कोई हंसी मजाक करे तो ठीक है, लेकिन घर में अगर हंसी मजाक करता है तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। ये उस दौर की जानकी देवी है 1907 की। आज की अगर जानकी देवी होती तो कोई असर नहीं होता। कहानी का आप देख रहे हैं क्यों हमारे पाठ्यक्रम में कहानी लगी हुई है, उस समय की स्थिति को भी समझना है और आज की स्थिति को भी समझना है। तो जानकी देवी को किस चीज से नफरत है? नवल किशोर की हंसी से। और प्रिय विद्यार्थियों आप ध्यान रखिए, एक दौर था, आपको कहानी पढ़ेंगे, एक उपन्यास है ए, कृष्णा सोबती का मित्रों मर जानी, उसमें बताया गया कि महिलाओं को जोर जोर से हंसना नहीं है, जोर जोर से बोलना नहीं, वो उस दौर की रचना है। यहाँ पर जानकी देई पता नहीं हंसती है कि नहीं हंसती है, लेकिन उसको दूसरी की हंसी से प्रॉब्लम है। और क्यों है? क्योंकि एक बार की घटना घट चुकी है, नवल उसको छेड़ चुका है। तो कहती है कि मैं तो मारे शर्म के मर गई। हाँ भाभी जी ने बात उड़ा दी सही। वे बोली खाने पहनने के लिए तो आई ही है, पर मुझे उनकी हंसी बहुत बुरी लगी। जैसे ही नवल इनको चिढ़ाते हुए कहा कि ये पूड़ियां चोरी चोरी से खा रही हैं, तो एक भाभी जी और वहां पर हैं, उन्होंने इसको उड़ा दी, मतलब इग्नोर कर दिया और कही, मतलब यही कही, जानकी देई ही बोली कि खाने पहनने के लिए तो आई, लेकिन जो उन्होंने व्यवहार किया उनको अच्छा नहीं लगा। तो अब बंसीधर क्या कह रहा है कि बस इसी से तुम उनके साथ नहीं जाना चाहती, अच्छा चलो मैं नवल से कह दूंगा कि यह बेचारी कभी रोटी तक तो नहीं खाती ही नहीं, पूड़ी क्यों खाने लगी। पति तो पति ही होता है, इस संवाद को ध्यान में रखिए। वो मैनेज कर रहा है कि ठीक है मैं नवल को बता दूंगा और कह दूंगा कि यार ऐसे मत चिढ़ाया करो, तुम्हारी भाभी को ये बात अच्छी नहीं लगती है। इतना कहकर वंशीधर कोठरी के बाहर चले आए और बोले, मैं तुम्हारे भैया के पास जाता हूं, तुम रो रुला कर तैयार हो जाना। अभी तक तो मैं आपको बता दे रहा था कि जो संवाद है वो वंशीधर का है, लेकिन इस कहानी में यहाँ पहली बार वंशीधर का नाम प्रयुक्त हो रहा है। और वंशीधर चूंकि अपने पत्नी की विदाई कराने के लिए बनारस आए हुए हैं और बंशीधर का घर कहाँ है? इलाहाबाद। आगे पता चल जाएगा आपको। यहाँ पर देखिए बंशीधर ने अपनी पत्नी से बातचीत करके वो कोठरी के बाहर चले जाते हैं और यहाँ पर एक जो वाक्य आया है कि मैं तुम्हारे भैया के पास जाता हूँ, यानी बंशीधर का एक कोई साला भी है, उसके पास जा रहे हैं और अपनी पत्नी से कह रहे हैं, उनको पता है कि विदाई का वक्त है तो पहले महिलाएं रोती थीं, एक दूसरे को गले लगाकर रोती थी। आजकल तो मतलब सिसकते हुए धीरे से गाड़ी में बैठ जाती हैं या फिर चली जाती हैं। अब उतना रोने का बहुत सिस्टम नहीं रहा, लेकिन पहले की महिलाएं गला फाड़ फाड़ के रोती थी। आप अपने दादी नानी को याद कीजिए या फिर मम्मी को भी याद कीजिए। मुझे याद है कि मेरे दादी के मायके से कोई अगर आता था, उनके भैया आते थे या फिर भतीजे आते थे, तो उनका पैर पकड़ कर रोती थी। अब मुझे बड़ा अजीब लगता था कि आ, क्यों, अभी तो दादी ठीक थी, अचानक क्यों? मुझे उस संवेदना का, उस भाव का पता नहीं था या फिर अंदाजा नहीं था कि अपनों को देखकर कैसे लोग अपने भावों को रोकने से नहीं रोक पाते हैं। तो यहाँ पर वंशीधर को पता है कि विदाई कराने आया हूं तो जरूर रोएगी, तो कह रहा है वो कि तुम रो रुलाकर तैयार हो जाना। इतना सुनते ही जानकी देवी की आंखें भर आई।
और आषाढ़ सावन की ऐसी झड़ी लग गई, यानी कि रोना शुरू कर दी। उसको भी पता चला कि अभी तक जो बंसीधर बोल रहा था ये हंड्रेड परसेंट तैयार हो गया जाने के लिए। जाना तो कल था, लेकिन ये तो आज ही तैयार हो गया। और जैसे ही बोला कि तुम भी तैयार हो जाओ और जिससे भी मिलना जुलना है मिलजुल लो, रोना गाना है रो गा लो। और इतना सुनते ही जानकी देवी की आंखें भर आई, आंखें भर आना। और जो मुझे पंक्ति याद आ रही है कि लड़की की कभी विदाई की होती तो जानते, ठीक है, जिनकी बहनें होंगी और लोग होंगे विदाई अक्सर वो जाते होंगे, वो इस पंक्ति को समझ पा रहे होंगे। जानकी देवी उस भावना से ग्रसित हो जाती है, वो भी रोना शुरू कर देती है। अब कहानीकार आगे कुछ और जानकारियां देता है या फिर देती है, कह सकते हैं। वंशीधर इलाहाबाद के रहने वाले हैं। ये वाक्य आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। वंशीधर कहाँ के रहने वाले हैं? इलाहाबाद के रहने वाले हैं। बनारस में ससुराल है। दोनों तथ्यों को ध्यान में रखना है। ये दोनों प्रश्न परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। स्त्री को विदा कराने आए हैं, ससुराल में एक साले, साली और सास के सिवा और कोई नहीं है। जानकी देवी का अगर परिवार हम देखें तो उनका एक भाई है, उनकी एक बहन है, कौन? वही सीता, और उनकी माँ है और उनके पिताजी नहीं। ठीक, तो घर परिवार में वंशीधर के ससुराल में कौन कौन है? एक साले साहब हैं, एक साली है और उनकी सासू माँ है, और इसके अलावा कोई नहीं। नवल किशोर कौन है? नवल किशोर इनके दूर के नाते में ममेरे भाई है। ये भी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। पर दोनों में मित्रता का ख्याल अधिक है, दोनों में गहरी मित्रता है, दोनों एक जान दो कालिब है। इस कहानी में आप देखेंगे कुछ उर्दू के शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसके पहले हमने इसरार को देखा, यहाँ पर कालिब शब्द आया। कालिब का मतलब होता है शरीर या फिर देह। हो सकता है कि एग्जाम में पूछ लिया जाए। प्रिय विद्यार्थियों, हो सकता है कि मैं वक्त ले रहा हूँ, लेकिन ये वक्त अगर आप देंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इस कहानी से संबंधित कोई भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा, आप वहां पर लीड कर जाएंगे। तो देखिए, ये जो पैराग्राफ है, ये पूरा पैराग्राफ इंट्रोडक्शन वाला है। कहानीकार पहले बहुत सारी चीजें बता दिया, ठीक है, जगह का नाम बता दिया, सब कुछ, लेकिन यहाँ पर बताया कि वंशीधर इलाहाबाद के रहने वाले हैं, इनकी ससुराल बनारस में है, ये अपनी पत्नी की विदाई कराने आए हुए हैं, ससुराल में कौन-कौन से हैं, और जिस नवल किशोर की बात हो रही है वो नवल किशोर बंशीधर का क्या है। नवल किशोर बंशीधर के दूर के नाते में ममेरे भाई हैं। सवाल पूछा जा सकता है, ममेरे भाई, फुफेरे भाई, मौसेरे भाई, इस तरीके से सवाल पूछा जा सकता है। चचेरे भाई, ये चारों ऑप्शन काफी हैं। ममेरे भाई तो हैं, पर दोनों में मित्रता का ख्याल, दोनों में गहरी मित्रता है, और मित्रता ऐसी है दिखाने वाली नहीं है। लेकिन देखने में यही है कि भले दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन दोनों का शरीर क्या है, एक है। दोनों के जान अलग-अलग हैं, दोनों के दिल अलग-अलग धड़कते हैं, लेकिन हैं दोनों एक। इसीलिए तो वंशीधर को जाना था कल, लेकिन नवल किशोर का तार आया तो वो तैयार हो गया आज ही।
आगे है कि उसी दिन वंशीधर का जाना स्थिर हो गया। सीता बहन के संग जाने के लिए रोने लगी। सीता जो कि दस साल की बच्ची है, बालिका है, और जानकी देवी उसकी बहन है, वो भी रोने लगी कि मैं दीदी के साथ जाऊंगी, दीदी के साथ जाऊंगी। माँ रोती धोती लड़की की विदा की सामग्री इकट्ठा करने लगी। वातावरण देखिए, वातावरण बिल्कुल भावों से युक्त है, इसीलिए इसको भाव प्रधान कहानी कहा गया है। माता का काम क्या है, एक तरफ वो रो भी रही है, कितना भी संपन्न घर में पुत्री की शादी हो, लेकिन रोना धोना तो कभी छूटता नहीं। लड़की की विदा की सामग्री इकट्ठा करने लगी। सामग्री में वही आटा ये वो जो भी होता है। जानकी देवी भी रोती ही रोती तैयार होने लगी। कोई चीज भूलने पर धीमी आवाज से मां को याद भी दिलाती गई। विदाई का प्रसंग आप याद कीजिए कि लोग रोते गाते हैं। एक मुझे यहाँ पर कॉमेडी याद आ रही है राजू श्रीवास्तव की। वहाँ इन्होंने भी लड़की की विदाई, लड़की की विदाई हो रही है, वो गाड़ी में बैठी हुई है, लेकिन लड़की की माँ जो है वो अपने दामाद से बात कर रही है, बात भी कर रही है और बीच बीच में व्यवस्था को भी देख रही है। तो ये मुझे प्रसंग याद आ गया। आप लोग इस कहानी के बाद इस प्रसंग को राजू श्रीवास्तव वाला जरूर देखिएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जानकी देवी अब क्लियर हो गया कि जाना है, वो भी थोड़ा थोड़ा रो रही है और लेकिन उसका ध्यान है कि कोई चीज भूल ना जाए। भूलने पर धीरे से अपनी माँ से कहती है, उसको याद दिलाती है कि ये भी सामान रख देना। एक बजने पर स्टेशन जाने का समय आया। अब गाड़ी या इक्का लाने कौन जाए। ससुराल वालों की अवस्था अब आगे की सी नहीं कि दो चार नौकर चाकर हर समय बने रहे। यानी कि जब बंशीधर की शादी जानकी देवी से हुई थी तो थोड़ा संपन्न था, लेकिन अब जानकी देवी के पिताजी नहीं है, यानी कि यहाँ पर आर्थिक स्थिति कुछ खराब सी हुई है। ये भी चीज आपको ध्यान में रखना है। और नौकर चाकर भी नहीं रहे, सब चले गए। बताया गया आगे, सीता के बाप के न रहने से काम बिगड़ गया। पैसे वाले के यहाँ नौकर चाकरों के सिवा और भी दो चार खुशामदी घेरे रहते। ये है समाज की सच्चाई। छूछे को कौन पूछे, एक कहारिन है सो भी इस समय कहीं गई। साले राम की तबीयत अच्छी नहीं, वे हर समय हर घड़ी बिछौने से बातें करते। कल्पना कीजिए कि कोई व्यक्ति लेटा हुआ है, अब डिप्रेशन में है कि किस चीज में है, ये तो हम केवल अनुमान ही लगा सकते हैं। तो जानकी देवी की जो मायके की स्थिति है बहुत अच्छी नहीं है। साले राम की तबीयत अच्छी नहीं है, वे हर घर हर घड़ी बिछौने से बातें करते हैं। तिस पर भी आप कहने लगे, मैं ही धीरे धीरे जाकर कोई सवारी ले आता हूँ, नजदीक तो है। वंशीधर जाते। वंशीधर बोले, नहीं नहीं, तुम क्यों तकलीफ करोगे, मैं ही जाता हूँ।
जाते जाते वंशीधर विचारने लगे कि इक्के की सवारी तो भले घर की स्त्रियों के बैठने लायक नहीं होती, क्योंकि एक तो इतने ऊंचे पर चढ़ना पड़ता है, दूसरे पराये पुरुष के संग एक साथ बैठना पड़ता है। ये बंशीधर की मानसिकता को देखिए। ये बंशीधर कब के हैं? 1907 के हैं। अब के पुरुषों में और पहले के पुरुषों में अंतर भी हुआ है और कई जगह चीजें अभी भी मौजूद हैं, बरकरार हैं। तो यहाँ पर देखिए बंशीधर जाते हैं और इक्के की सवारी उनका मानना है कि स्त्रियों के लिए ठीक नहीं, क्योंकि उसमें एक से अधिक लोग बैठते हैं। अभी भी आप कई बार यात्राओं में जाते हैं, ट्रेन में जाइए, बस में जाइए या फिर ऑटो में बैठिए, तो कई पुरुष होते हैं जो कि उनको लगता है कि उनकी स्त्री के बगल में अगर कोई दूसरा पुरुष बैठ जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। वंशीधर भी कुछ उसी तरीके के सोच वाले हैं। तो इक्के को वो अच्छा नहीं मानते, तो कहते हैं कि मैं एक पालकी गाड़ी ही कर लूं, उसमें सब तरह का आराम रहता है। पर जब गाड़ी वाले ने डेढ़ रुपया किराया मांगा, तब वंशीधर ने कहा चलो इक्का ही सही। जब पालकी वाला ज्यादा पैसा मांगा तो वंशीधर को लगा कि इक्का ही सही है। पहुंचने से काम, कुछ नवल किशोर तो यहाँ से साथ है नहीं, इलाहाबाद में देखा जाएगा। तुरंत इनका दिमाग काम करने लगा कि हम अगर पालकी ही करें तो क्या फायदा उससे, इक्का से ही बैठकर चले जाएंगे और हम ही दोनों लोग हैं, नवल किशोर तो यहाँ है नहीं, इलाहाबाद में देखा जाएगा जैसा करना होगा। वंशीधर इक्का ले आए और जो कुछ असबाब था इक्के पर रखकर आप भी बैठ गए। असबाब मतलब यहाँ पर क्या है? सामान, ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिए। सामान रख दिए। जानकी देवी बड़ी विकलता से रोती हुई इक्के पर जा बैठी। ये रोने वाला प्रसंग अभी तक चल ही रहा है। जानकी देवी खुश नहीं है, वो सोच रही थी कि कुछ वक्त अपनी माँ और छोटी बहन के साथ और बिता लूं, लेकिन नवल किशोर ने क्या फोन कर दिया या फिर तार कर दिया कि आज ही अचानक प्लान बना है। अचानक प्लान बनता है तो काफी दिक्कत भी होती है। तो बड़ी विकलता से रोती हुई इक्के पर जा बैठी। पर इस अस्थिर संसार में स्थिरता कहाँ, यहाँ कुछ भी स्थिर नहीं। बड़ी बात कही जा रही है, ये संसार क्या है? अस्थिर है। अगर कोई स्थिरता खोजे तो वो पागल की श्रेणी में रखा जाएगा या फिर मूर्ख ही कहा जाएगा। इक्का जैसे जैसे आगे बढ़ता गया वैसे जानकी की रुलाई भी कम होती गई। जो जानकी जब अपने घर पर थी तो ज्यादा रो रही थी, लेकिन जैसे जैसे इक्का बढ़ता गया, कट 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 आगे बढ़ता गया, जानकी अब अपने को मैनेज करती गई कि अब घर हमारा मायका छूट रहा है, ससुराल नजदीक आ रही है, तो चलती हूँ, अब रोने से कोई फायदा नहीं है। इतने ही में एक स्टेशन आता है। सिकरौल के स्टेशन के पास पहुंचते पहुंचते जानकी अपनी आंखें अच्छी तरह पोंछ चुकी थी। ये देखिए, ये प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि किस स्टेशन तक पहुंचते पहुंचते जानकी देवी अपनी आंखें पूरा पोंछ चुकी थी, एकदम से नॉर्मल हो गई थी, ताकि और कोई देखे तो उसको आभास ही नहीं हो कि इसकी विदाई हुई। पूरा रास्ते भर नहीं रोते गई। सिकरौल स्टेशन आपको ध्यान में रखना है। आंखें पोंछ चुकी थी पूरा। दोनों चुपचाप चले जा रहे थे। अभी दोनों चुपचाप।
कोई किसी से बातचीत नहीं कर रहा। अक्सर हमने देखा है विदाई के समय पति विदाई करा के आ रहा है तो कुछ देर तक पत्नी चुपचाप ही रहती है। आप लोगों ने भी महसूस किया होगा। अचानक बंशीधर की नजर अपनी धोती पर पड़ी। इसी बीच बंशीधर जो है वो तो अब अपने घर जा रहा है, उसकी नजर अपनी धोती पर पड़ी और क्या बोलता है कि अरे एक बात तो हम भूल ही गए, कहकर पछता से उठे। इक्के वाले के कान बचाकर जानकी जी ने पूछा, क्या हुआ, क्या कोई जरूरी चीज भुलाए? नहीं, एक देशी धोती पहनकर आना था तो भूलकर विलायती ही पहन आए। नवल कट्टर स्वदेशी हुए हैं ना, ये नई बात यहाँ पर बताई जा रही है। जो नवल वो सामान्य व्यक्ति नहीं है, मित्र तो है ही, साथ में उसके अंदर स्वदेशीपन भी कट्टरता के साथ जुड़ा हुआ है। अब ये स्वदेशी शब्द क्यों आया हुआ है? क्योंकि ये कहानी सन 1907 ईस्वी के आसपास में है। उस दौर में स्वदेशी आंदोलन भी चला करते थे, विलायती कपड़ों का बहिष्कार किया जाता था, तो उस दौर का भी इस कहानी के ऊपर प्रभाव है। तो दोनों दंपत्ति चुपचाप जा रहे हैं। अचानक बंशीधर को याद आता है कि हमें तो स्वदेशी कपड़ा पहनकर आना चाहिए था, यानी कि रास्ते भर वो जानकी देवी के बारे में नहीं सोच रहे हैं, नवल के बारे में सोच रहे हैं। जिसके बारे में आप सोचते हैं उन्हीं से जुड़ी हुई चीजें आपके मन मस्तिष्क में आती हैं। तो ये विलायती कपड़ा पहनकर आ गए हैं, धोती, और उनको लगता है कि नवल अगर देखेगा तो वो गुस्सा आ जाएगा, क्योंकि मित्र है वो। तो कहते हैं कि नवल कट्टर स्वदेशी हुए हैं ना, वे बंगालियों से भी बढ़ गए हैं, देखेंगे तो दो चार सुनाए बिना न रहेंगे। और बात भी ठीक है, नाहक विलायती चीजें मोल लेकर क्यों रुपए की बर्बादी की जाए, देशी लेने से भी दाम लगेगा सही, पर रहेगा तो देश ही में। कितनी बड़ी बात कही जा रही है। ये सभी पंक्तियां या फिर वाक्य आपकी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आपके दिमाग में एक कहानी लाइन बाय लाइन प्याज के छिलके की तरह बैठ जाए और आपको लगे कि हाँ हमने समय दिया है तो कुछ सीखा है। आपको नवल किशोर याद हो जाए, बंशीधर याद हो जाए, एक एक संवाद याद हो जाए, जानकी देवी याद हो जाए, सीता याद हो जाए, सब याद हो जाए। और ये चरित्र किस तरीके के हैं, जब ये कहानी लिखी गई थी तो उस समय का दौर क्या था, स्वदेशी आंदोलन था और पात्रों के मन में भी स्वदेशी आंदोलन के प्रति समर्थन है। इसीलिए बंशीधर कहते हैं कि देशी लेने से भी दाम लगेगा सही, पर रहेगा तो देश ही में। ये देशभक्ति भी इस कहानी में दिखाई पड़ रहा है। अब जब ऐसी बात बोले तो जाहिर सी बात है कि जानकी थोड़ा सा गुस्से में आएगी। जानकी जरा भौहें टेढ़ी करके बोली। भौहें टेढ़ी करके आपने किसी को देखा है बोलते हुए, जब कोई गुस्से में रहता है, ठीक है। हूं, धोती तो धोती, पहनने से काम, क्या यह बुरी है?
नवल किशोर का नाम लेते ही जानकी देवी का पारा हाई हो जाता है, क्योंकि एक बार उसने इनका मजाक उड़ा दिया। तो ये भौहें टेढ़ी करके कह रहे हैं कि हूं, हूं शब्द बहुत कुछ है यहाँ पर। हूं, धोती तो धोती, पहनने से काम क्या यह बुरी है? इतने में स्टेशन के कुलियों ने आ घेरा। वंशीधर एक कुली करके चले। इतने में इक्के वाले ने कहा, इधर से टिकट लेते जाइए, पुल के उस पार तो डेढ़े दर्जे का टिकट मिलता है। इक्का वाला भी इन लोगों की बात सुन रहा था और जैसे ये लोग स्टेशन पे उतरे, आप भी याद कीजिए जब आप स्टेशन पे उतरते हैं तो कैसे ऑटो वाले आपके ऊपर हमला से करते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर कुलियों ने इन लोगों को घेर लिया। इक्के वाले ने कहा कि इधर से टिकट लेते जाइए, उधर तो पुल पार करना पड़ेगा और जाएंगे भी तो उधर डेढ़े दर्जे का टिकट मिलेगा। एक नई श्रेणी का यहाँ पर जिक्र कहानीकार ने किया हुआ है। बंशीधर फिरकर बोले, अगर मैं डेढ़े दर्जे का ही टिकट लूं तो? इक्के वाला चुप हो रहा। बंशीधर को लगा कि इक्के वाला बीच में क्या टांग अड़ा रहा है, अब इसका काम खत्म हो गया, भाड़ा किराया लिया जाए। तो फिर कर बोले, फिर कर बोलने का मतलब क्या होता है कि घुमाकर ऐसे बोलना कि अगर मैं डेढ़े दर्जे का ही टिकट लूंगा तो क्या दिक्कत है। इक्के वाला चुप हो गया। इक्के की सवारी देखकर इसने ऐसा कहा। यह कहते हुए बंशीधर आगे बढ़ गए। यथा समय रेल पर बैठकर बंशीधर राजघाट पार करके मुगल सराय पहुंचे। अभी ये लोग बनारस में ही हैं। राजघाट पुल आप लोगों ने देखा होगा, वहां पर एक अच्छा सा कॉलेज भी है, उससे हम लोगों का जुड़ाव भी है आपके इस चैनल में जिन दो लोगों का नाम है। तो राजघाट पार करके मुगल सराय पहुंचे, वहां पुल लाकर दूसरे प्लेटफॉर्म पर जा बैठे। आप नवल से मिलने की खुशी में प्लेटफॉर्म के इस छोर से उस छोर तक टहलते रहे। जानकी देवी देख रही है कि कितना उतावले हैं नवल से मिलने के लिए। प्लेटफॉर्म पर पहुंचे और इधर से उधर, इधर से उधर, एकदम प्रसन्न है बंशीधर। देखते देखते गाड़ी का धुआं दिखलाई पड़ा। मुसाफिर अपनी अपनी गठरी संभालने लगे। रेल देवी भी अपनी चाल धीमी करती हुई गंभीरता से आ खड़ी हुई। यहाँ पर आप देख रहे हैं कहानीकार ने रेल के को देवी के रूप में देखा है, मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किया हुआ है। यहाँ पर रेल देवी भी अपनी चाल धीमी करती हुई गंभीरता से आ खड़ी हुई। बंशीधर एक बार चलती गाड़ी में ही में शुरू से आखिर तक देख गए, पर नवल का कहीं पता नहीं। वंशीधर फिर सब गाड़ियों को दोहरा गए, तेहरा गए, भीतर घुस घुस कर एक एक डिब्बे को देखा, किंतु नवल न मिले। आप याद कीजिए जब आप स्टेशन पर जाते हैं किसी को रिसीव करने के लिए, तो इस तरीके की हरकतें करते हुए कई लोग मिल जाते हैं, जिससे आपका आत्मीय लगाव रहता है। आप एक क्षण भी वहां गंवाना नहीं चाहते हैं। बंशीधर भी नवल किशोर को व्याकुलता के साथ खोज रहा है।
कभी अंदर कभी बाहर, लेकिन नवल वहां पर नहीं दिखाई पड़ा। अंत को आप खिझला उठे और सोचने लगे कि मुझे तो वैसी चिट्ठी लिखी और आप ना आया, मुझे अच्छा उल्लू बनाया। अच्छा जाएंगे कहाँ, भेंट होने पर समझा लूंगा। सबसे अधिक सोच तो इस बात का था कि जानकी सुनेगी तो ताने पर ताना मारेगी। ये होता है पति को पत्नी का डर। पति डरा हुआ है कि अगर नवल नहीं आया तो फिर जानकी तो मेरा जान ही ले लेगी, और ताना मार मार कर, कहा जाता है कि थप्पड़ से नहीं डर लगता है, ताना से ज्यादा डर लगता है अगर इसको हम बोलें तो। यहाँ पर वंशीधर पूरा डरा हुआ है, पर अब सोचने का समय नहीं, रेल की बात ठहरी। वंशीधर झट गए और जानकी को लाकर जनानी गाड़ी में बिठाया, जहां पर ज्यादातर महिलाएं थीं। वह पूछने लगी, नवल की बहू कहाँ है? वह नहीं आए, कोई अटका हो गया, कहकर आप बगल वाले कमरे में जा बैठे। जानकी की भी नजर है कि लोगों ने जाना था कल और आज ही आने के लिए बोल दिए, तो कहाँ रह गए, उनकी बहू तो दिखाई नहीं दे रही है। तो ये कह रहा है वंशीधर कि वह नहीं आए, कोई अटका हो गया, कहकर आप बगल वाले कमरे में जा बैठे। मतलब जहां पर जानकी देवी बैठी वहां पर नहीं बैठा, बगल वाले में जाकर बैठ गया। टिकट तो डेढ़े का था, पर डेढ़े दर्जे का कमरा कलकत्ता से आने वाले मुसाफिरों से भरा था। ये मुसाफिर कहाँ से आ रहे हैं? कलकत्ते से आ रहे हैं। गाड़ी में पूरा ठसम ठस है, भीड़ लगी हुई है, इसीलिए तीसरे दर्जे में बैठना पड़ा। जिस गाड़ी में बंशीधर बैठे थे उसके सब कमरों में मिलाकर कुल दस बारह ही स्त्री पुरुष थे। ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि वंशीधर जिस डिब्बे में बैठे हैं उसमें जो भी यात्रीगण हैं वो कितने हैं, तो दस बारह ही यात्री पुरुष थे। ठीक है ना, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। समय पर गाड़ी छूटी, नवल की बातें और न जाने क्या क्या अगड़ बगड़ सोचते गाड़ी कई स्टेशन पार करके मिर्जापुर पहुंची। वंशीधर सोचते रह गए कि कहाँ रह गया नवल, धोखा दे दिया, तमाम चीजें। और यही सब सोचते सोचते कितने स्टेशन बीच में क्रॉस कर गए पता ही नहीं चला। अगला जो बड़ा स्टेशन आता है वो है मिर्जापुर। कहानी में यहाँ से कुछ टर्निंग मोड़ आता है, उस चीज को हमें देखना है। कहानी मिर्जापुर, यहाँ पर मिर्जापुर स्टेशन पे ट्रेन पहुंच चुकी है। अब मिर्जापुर में क्या होता है कि मिर्जापुर में पेट राम की शिकायत शुरू हुई। पेट राम मतलब पेट, भूख। उसने सुझाया कि इलाहाबाद पहुंचने में अभी देरी, चलने के झंझट में अच्छी तरह उसकी पूजा किए बिना ही वंशीधर ने बनारस छोड़ा था। वंशीधर इतने उतावले हो गए थे नवल किशोर से मिलने के लिए कि अपने नाश्ते पर भी ध्यान नहीं दिए थे। मिर्जापुर जैसे ही पहुंचे और नवल किशोर नहीं मिला, शायद नवल किशोर मिलता तो इनको भूख भी नहीं लगती, लेकिन वो नहीं मिला तो अचानक इनको भूख की याद आती है और इनको ध्यान में आता है कि अभी तो इलाहाबाद बहुत दूर है।
और इनको याद आया कि हम बनारस में भी कुछ नहीं खाए और जल्दी से चल दिए। इसीलिए आप झट प्लेटफॉर्म पर उतरे और पानी में बम्बे से हाथ मुंह धोकर एक खोचे वाले से थोड़ी सी ताजी पूड़ियां और मिठाई लेकर निराले में बैठ आपने उन्हें ठिकाने पहुंचाया। कहानीकार की भाषा शैली को भी आप ध्यान में रखिए कि किस तरीके से सूक्ष्म चरित्र किया गया है बंशीधर का, कि कैसे वो व्याकुल हो रहा है खाने की वजह, भूख की वजह से, और प्लेटफॉर्म पर उतरा और क्या-क्या खरीदा और खाने लगा। पीछे से जानकी की सुधाई, जैसे ही खा पी लिया तो उसको याद आया कि मेरे साथ तो और भी कोई है। जानकी को ये, जानकी की याद आई, सोचा कि पहले पूछ लें तब कुछ मोल लेंगे। सोचा कि कुछ जानकी से पूछ लेते हैं कि खाओगे पियोगे। क्यों क्यों पूछना चाह रहा है, आगे की पंक्तियां बता रही हैं, क्योंकि स्त्रियां नटखट होती हैं। आप लोग इससे कितना सम, सहमत हैं? बंशीधर का मानना है, बंशीधर की सोच को आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत पुराने ख्याल का व्यक्ति है, लेकिन वो कह रहा है कि सोचा मैं कि जानकी देवी से कुछ पूछ लेता हूं, क्योंकि स्त्रियां नटखट होती हैं, वे रेल पर खाना पसंद नहीं करती। पूछने पर वही बात हुई। बाद में वो जाकर पूछा तो जानकी देवी ने कहा कि तुम खा लो खा लो, मैं नहीं खा सकती, मैं चुपचाप अब इलाहाबाद में ही खाऊंगी। तब बंशीधर लौटकर अपने कमरे में आ बैठे। यदि वे चाहते तो इस समय डेवड़े में बैठ जाते, क्योंकि अब भीड़ कम हो गई थी। पर उन्होंने कहा थोड़ी देर के लिए कौन बखेड़ा करे। उसको मौका था कि वो जिस दर्जे का टिकट लिया हुआ उस कमरे में बैठे, उस डिब्बे में बैठे, लेकिन वो नहीं बैठा, जहां पर पहले था वहीं चला गया। बंशीधर अपने कमरे में बैठे तो दो एक मुसाफिर अधिक देख पड़े। आगे वालों में एक उतर भी गया था। जो लोग थे सब तीसरे दर्जे के योग्य जान पड़ते थे। अधिक सभ्य कोई थे तो बंशीधर ही थे। ये चीज देखिए, इतने यात्री, यानी कि जो ये रेल जा रही है, ट्रेन जा रही है, वो ग्रामीण इलाके से होते हुए ज्यादातर जा रही है। इसमें जो सभ्य दिखाई पड़ रहा है वो बंशीधर ही थे। उनके कमरे के पास वाले कमरे में एक भले घर की स्त्री बैठी थी। यहाँ पर एक नया मोड़ आ रहा है कहानी कि बंशीधर की नजर अचानक जाती है कि जहां वो बैठे हैं उसके आ, बगल के यानी पास के वाले कमरे में एक भले घर की स्त्री बैठी है। ये भले घर की स्त्री क्या होती है? देखने से प्रिय विद्यार्थियों, कई बार लोगों के पहनावा, ओढ़ावा, चाल चलन, बोलने से पता चलता है कि कौन किस बैकग्राउंड का है। अगर मैं दिल्ली में पढ़ाई किया और मैं इस तरीके से बात करूं छिछोरों की तरह, तो लग जाएगा कि मैं ठीक घर से नहीं हूं। कहने का मतलब है कि व्यक्ति की पहचान उसके पहले वेशभूषा से हो जाती है, बाद में पता चलता है कि ये किस टाइप का है। तो वंशीधर बैठे बैठे वहीं से देख रहा है कि ये लग रहा है कि ये भले घर की है स्त्री है। वह बेचारी सिर से पैर तक ओढ़े, सिर झुकाए, एक हाथ लंबा घूंघट काढ़े, कपड़े की गठरी सी बनी बैठी थी। बंशीधर ने सोचा इनके संग वाले भद्र पुरुष के आने पर उनके साथ बातचीत करके समय बितावेंगे।
वंशीधर को वो महिला भले घर की स्त्री क्यों लग रही थी? ये कहानी उस वक्त के दौर को बता रही है जब यह माना जाता था कि महिलाएं सिर से पैर तक अपने को कवर करके रखें, सिर झुकाए रहें, एक हाथ लंबा घूंघट काढ़े रहें और बहुत तन के न रहें, सिकुड़ी हुई सी रहे। ये पहचान थी भले घर की स्त्री। समझ रहे हैं? कहानी को समझिए। मैं उम्मीद करता हूं कि कहानी आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगी और एक एक पात्र आपके दिमाग में घूमते हुए नजर आएंगे। तो वंशीधर कैसे उसको भले घर की स्त्री मान रहा है, पूरा यहाँ पर बताया गया। और इंतजार में है कि उनके साथ जो भद्र पुरुष यानी जो वंशीधर की तरह ही होंगे, उनके साथ कुछ वार्तालाप करेंगे जिससे कि ये यात्रा कटेगी। ध्यान रहे कि वंशीधर की पत्नी दूसरे डिब्बे में बैठी हुई है, मतलब बगल में बैठी हुई है। एक दो करके तीसरी घंटी बजी, तब वह स्त्री कुछ अकचका कर थोड़ा सा मुंह खोल जंगले के बाहर देखने लगी। जो ही गाड़ी छूटी वह मानो कांप सी उठी। रेल का देना लेना तो हो ही गया था, पर अब उसको किसी की क्या परवाह, वह अपनी स्वाभाविक गति से चलने लगी। यानी ट्रेन जो है अपनी स्पीड को बढ़ा दी। प्लेटफॉर्म पर भीड़ भी न थी, केवल दो चार आदमी रेल की अंतिम विदाई तक खड़े रहे। जब तक स्टेशन दिखलाई दिया तब तक वह बेचारी बाहर ही देखती रही, फिर स्पष्ट स्वर से रोने लगी। यानी कि वो भी अपने को अपने अपने लोगों को छोड़कर जा रही है, यानी कि वो भी उसकी भी विदाई हुई है। और वो मिर्जापुर स्टेशन पे बैठती है। वहां पर यह सवाल पूछा जा सकता है कि जो भले स्त्री की बात की जा रही है वो किस स्टेशन पे वंशीधर उसको देखता है। मिर्जापुर स्टेशन हो गया। तो जैसे ही ट्रेन क्रॉस कर जाती है स्टेशन को, ये महिला थोड़ा थोड़ा सिसक सिसक कर रोना शुरू कर देती है। इसी बीच एक और घटना घटती है कि उस कमरे में तीन चार प्रौढ़ा ग्रामीण स्त्रियां भी। अब यहाँ पर कहानीकार ने ग्रामीण स्त्रियों का प्रवेश दिलाया है और इनकी संख्या कितनी है? तीन चार प्रौढ़ा ग्रामीण स्त्रियां हैं। सवाल पूछा जा सकता है। उसमें से एक बोलती है, एक जो उसके पास ही थी कहने लगी, यानी जो महिला जो भले घर की स्त्री है वंशीधर के नजर में, उसी के पास एक ग्रामीण महिला बैठी हुई है और उसके इस रोने को देखकर, क्योंकि कहा जाता है कि सातवां या फिर नौवां आश्चर्य है कि महिलाएं एक दूसरे से बातचीत न करें। पहले जमाने में कहा जाता था, अब जैसे मोबाइल का जमाना आ गया है तो महिलाएं भी आपस में बात नहीं करती हैं, मोबाइल में लेकर ही टिप टाप करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ग्रामीण महिलाएं, आप देखेंगे कि शहरी महिलाओं की अपेक्षा ग्रामीण महिलाओं में संवेदना ज्यादा होती है। वो किसी को रोते गाते या फिर गुमसुम रहते हुए तुरंत जाकर उनसे बातचीत करने लगती हैं। असभ्य महिलाएं जो शिक्षित नहीं है लेकिन उनके अंदर संवेदना होती है। ये संवेदना इस ग्रामीण महिला के अंतर्गत है। उसके पास जाती है और कहने लगी। अब आप देखेंगे कहानीकार की जो भाषा शैली है वो बड़ी जबरदस्त तरीके की है। इसमें भाषा के स्तर पर प्रयोग किया गया है। अब कहानीकार ने ग्रामीण महिलाओं की भाषा को उतारने का प्रयास किया है, यानी कि काशी से लेकर इलाहाबाद के बीच में जो भी लोक बोली है, जिसको हम कहें बोली के तौर पर, उस बोली का पुट यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। ठीक है, तो क्या कहने लगी, इस चीज को ध्यान में रखना है। कहने लगी, अरे इनकर मनई तो नाही अइलन हो, देखो रोवल करत हैं। जो बनारस के आसपास के लोग होंगे, मिर्जापुर के होंगे, सोनभद्र के होंगे, या फिर और आगे इलाहाबाद साइड के, वो इस भाषा शैली को अच्छे से समझ पाएंगे। जो दक्षिण भारत के विद्यार्थी होंगे, हो सकता है कि उनको समझ में ना आए, या फिर मैं उत्तर प्रदेश की भी बात करूं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के, तो उन बच्चों को भी समझ में ना आए, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूं तो समझ में आ जाएगा, मैं उम्मीद करता हूं। वो स्त्री जाती है उनके पास और कहती है, अरे इनकर मनई, मनई मतलब इनके पति, तो ना ही अइलन हो, देखो वो रोवल करत हैं। इसको भी आभास हो गया कि ये अकेले बैठी है। इसके बाद दूसरी आई, अरे दूसर गाड़ी में बैठे हुई हैं। पहली, दूर रही, ई जनानी गाड़ी थेड़े है। दूसरी, तऊ हो भलू तो कहू, कहकर दूसरी भद्र महिला से पूछने लगी, कौन गांव उतरबू बेटा, मिर्जेपुरा चढ़ी हो। ऐसे लग रहा है कि कोई बनारस की ही महिला बोल रही है। आपस में भी वो सब टकराहट कर रही हैं। दूर बह रही मतलब उसको टोक रही कि अरे ऐसे नहीं बोला जाता। तो वो भलू कहू। फिर कहती है कि कौन गांव उतरबू बेटा, मिर्जेपुरा ही चढ़ी हो हूँ ना। इसके जवाब में उसने जो कहा सो वह न सुन सकी, क्योंकि हो सकता है कि धीरे से रो रही थी। तब पहली बोली, हट हम पूछीला ना, हम कहा कहाँ उतरबू हो, आए इलाहाबाद। ये है ग्रामीण महिला का संवाद। आए शब्द वर्तमान समय का नहीं है, बल्कि उस जमाने का है। आप तो आप रील्स में देखे होंगे, कोई बोलता है तो आता है आए। यहाँ पर वो महिला बोल रही है, हट हम पूछीला ना, हम कहा कहाँ उतरबू हो, आए इलाहाबाद। अपने से ही उत्तर खोज ले रही है। दूसरी, इलाहाबाद कौन गांव हो गैया। पहली, अरे नाही जनलू प्रयाग जी, जहां मनई मकर नहाए जाला, जहां पर लोग मकर संक्रांति में नहाने जाते हैं, वही इलाहाबाद जिसको कि प्रयाग नाम से भी जाना जाता है। लेकिन ग्रामीण महिलाएं हैं तो जैसा इन्होंने अपने गांव में सुना है वैसे ही शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है, जिसको बंग महिला ने बड़ी साफगोई से कैच किया है। दूसरी इसमें बोलती है, भला प्रयाग जी काहे न जाने, ले कहे के नहीं तो अरे पंच के धर्म से चार दाई नहाए चुकी हैं, ऐसो हो सोमवारी और गहन दका दका लाग रहा, तौन तोहरे काशी जी नहाए गई रहे। यानी ये महिलाएं आप थोड़ी धार्मिक प्रवृत्ति की हैं। वो बोलते हैं कि प्रयाग आप नहीं जानते हैं, तो बोलते हैं अरे ऐसी बात कर रही हैं आप, प्रयाग में हम धर्म से गांव की महिलाएं धर्म में काफी विश्वास करती हैं, इसलिए आपने देखा होगा कि कई जगहों पे जब घटनाएं होती हैं तो ज्यादातर यही महिलाएं प्रभावित रहती हैं। तो बोलते हैं कि चार बार हम कई बार जाकर नहा चुके हैं, और सोमवार को, अमावस्या के दिन और क्या क्या, काशी में नहाए, इलाहाबाद नहाए, ये दोनों पवित्र नगरी मानी जाती हैं, आप लोग भी जानते हैं। तो ये यहाँ पर प्रसंग है। आगे फिर पहली बोलती है, आवे जाए के तो सब अवते जाता बटले बाटेन, थोने स्थायित्व विचारो विपत में न पड़ल बाटिन। हे हम पंचा हैं, राजघाट टिकस कटौली, मुगल के सराय उतर ली, हो द पुनः चढ़ ली। ये सब आपस में अपनी बात बता रहे हैं, कहाँ कहाँ के लिए टिकट कटाए, क्या किए। दूसरी, ऐसे एक दाई हम आवत रहे, एक मिली औरो मोरे संगे रही, दकौने टिसनिया पर उकर मलिकवा उतरे से कि जुरतहिया गड़िया खुली। अब भैया उगरा फाड़ फाड़ नरियाए, ए साहब गड़िया खड़ी कर, ए साहेब गड़िया तनी खड़ी कर, भला गड़िया दहिनाती काहे के खड़ी होए। अब इन सबको उस महिला को देखकर एक प्रसंग याद आता है कि इसी तरीके की एक और स्त्री थी जो गाड़ी में बैठी थी और उसका पति किसी काम से बाहर उतरा, और तब तक अचानक गाड़ी खुल गई और उसका पति चढ़ नहीं पाया, तो ये चिल्लाने लगी ड्राइवर को पुकारते हुए या किसी को कि गाड़ी रोक दीजिए, गाड़ी रोक दीजिए, मेरे पति नहीं चढ़ पाए। लेकिन गाड़ी एक बार खुल गई तो कहाँ से रुकेगी। तो ये सब महिलाएं अपना याद की हुई हैं। पहली, ऊ मेहररुआ बड़ी उजबक रहल, भला केहू के चिल्लाए से रेलिया कहूँ खड़ी होला। अब ये सब दूसरे को मूर्ख कहा जाता है भारत में कि हर जाति अपने से छोटी जाति को खोज लेती है, हर ग्रामीण महिला अपने से मूर्ख महिला को खोज लेती है, उसको भी ये सब मूर्ख घोषित कर दी है। बोलती हैं कि ऊ मेहररुआ बड़ी उजबक रहल, भला केहू के चिल्लाए से रेलियो कहूँ खड़ी होला। इतनी जानकारी इनको थी कि एक बार खुल जाएगी तो रुकेगी नहीं। इसकी इस बात पर कुल कमरे वाले हंस पड़े, जितने वहां पर लोग बैठे थे सब लोग हंस पड़े इस सब बात को सुनते हुए। अब जितने पुरुष स्त्रियां थीं एक से एक अनोखी बातें कहकर अपने अपने तजुर्बे बयान करने लगी। बीच बीच में उस अकेली अबला की स्थिति पर भी दुख प्रकट करती जाती थी। तीसरी स्त्री बोली, टिकसिया पल्ले बाय का नाही, हे साहेबवा सुनी तो कलकत्ते ताई ले मुसलिया ले, अरे इहो तो नाही कि दूर से आवत रहले ना, फरागत के बदे उतर लेन। अब इन सबको अपनी टिकट याद आ रही है कि हम लोग लिए हैं कि नहीं, और नहीं तो अगर टीटी पकड़ लिया तो सीधे जहां से ट्रेन आ रही वहां तक का बनाएगा। इन सबको बताया गया होगा, हालांकि वर्तमान समय में तो लोग बातचीत करके मैनेज करते हैं। तो ये महिलाएं हैं, आपस में बात कर रही हैं। चौथी, हम तो इनके संग के आदमी के देखबो न की हो गैया। तीसरी, हम देखे रहनी हो मजे एक टोपी दिहले रहन।
अब एक कह रहे कि हमने देखा ही नहीं, दूसरी करे कि हम देखें कि मजे का टोपी दिया ले रहा है। इस तरह उनकी बेसिर बातें, बेसिर पैर की बातें सुनते सुनते बंशीधर उब उठे। अब यहाँ पर एंट्री होती है बंशीधर की। अभी तक जितनी भी ग्रामीण स्त्रियां थीं उनकी बातें चल रही थी और ये बातें जितने भी यात्रीगण हैं वहां सुन रहे हैं और बंशीधर को लग रहा है कि क्या ये सब फालतू की बातें कर रही हैं। बेसिर पैर की बातें सुनते सुनते बंशीधर उब उठे। तब वे उन स्त्रियों से कहने लगे, तुम तो नाहक उन्हें और भी डरा रही हो, जरूर इलाहाबाद तार गया होगा और दूसरी गाड़ी से वे भी वहां पहुंच जाएंगे, यानी उनके पति। तुम लोग फालतू में डरा रही हो, मैं भी इलाहाबाद ही जा रहा हूं, मेरे संग भी स्त्रियां हैं। जो ऐसा ही है तो दूसरी गाड़ी के आने तक मैं स्टेशन ही पर ठहरा रहूंगा। तुम लोगों में से यदि कोई प्रयाग उतरे तो थोड़ी देर के लिए स्टेशन पर ठहर जाना, इनको अकेला छोड़ देना उचित नहीं। यदि पता मालूम हो जाएगा तो मैं इन्हें इनके ठहरने के स्थान पर भी पहुंचा दूंगा। ये बंशीधर थोड़ा सा दूसरी महिलाओं के प्रति इनके अंदर संवेदना है और यहाँ पर उस महिला को लेकर इसके मन में है सुरक्षा की भावना को लेकर। बंशीधर इन बातों से उन स्त्रियों की वाक धारा दूसरी ओर बह चली। बंशीधर की इन बातों से जो महिलाएं थीं उस स्त्री को देख के तमाम तमाम बातें कर रही थी, अब वो दूसरी तरफ मुड़ गई उनकी बातें। हाँ, यह बात तो आप भली कहीं, ना ही भैया हम पंचे कही के केहू से कुछ कहीं, अरे एक के एक करत न बाएं तो दुनिया चलत कैसे बाय। इन सबको इस दर्शन का पता है कि जब तक एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की सहायता नहीं करेगा तब तक ये दुनिया कैसे चलेगी, यानी कि लोगों के सहयोग से ही ये दुनिया चल रही है। इसकी जानकारी इन महिलाओं को है, इसीलिए वो कह रहे हैं अरे एक के एक करत न बाएं तो दुनिया चलत कैसे बाय, यानी दुनिया कैसे चल रही है, ऐसे ही तो चल रही है। इत्यादि ज्ञान गाथा होने लगी। कोई तो कोई कोई तो उस बेचारी को सहारा मिलते देख खुश हुए और कोई कोई नाराज भी हुए। क्यों सो मैं नहीं बतला सकती। उस गाड़ी में जितने मनुष्य थे सभी ने इस विषय में कुछ न कुछ कह डाला था। पिछले कमरे में केवल एक स्त्री जो फरासी फरासीसी छींट की दुलाई ओढ़े अकेले बैठी थी, कुछ नहीं बोली। अब उस डिब्बे में जितने लोग बैठे थे कुछ न कुछ लोगों ने कहा, अपनी बातों को रखा। अक्सर ट्रेन में आप देखते हैं कि एक से एक आपको विशेषज्ञ मिल जाएंगे, लेकिन कहानीकार की नजर एक ऐसी महिला के ऊपर जाती है जो फरासीसी छींट की, अब फरासीसी छींट मतलब जिसको आजकल हम प्रिंट बोलते हैं, उसी की दुलाई ओढ़े अकेली एक महिला बैठी थी, वो कुछ नहीं बोली। कभी कभी घूंघट के भीतर से एक आंख निकालकर बंशीधर की ओर वह ताक देती थी और सामना हो जाने पर फिर मुंह फेर लेती थी। बंशीधर सोचने लगे, यह क्या बात है, देखने में तो यह भले घर की मालूम होती है, पर आचरण इसका अच्छा नहीं। बंशीधर, मैं आप सभी से यही कह रहा हूं कि वो 1907 के जमाने के व्यक्ति हैं। महिला बैठी हुई है जो दुलाई ओढ़े अकेली बैठी है, वो किसी से बातचीत नहीं कर रही है, न किसी की चर्चा में शामिल हो रही है, लेकिन वो कई बार वंशीधर को देख ले रही है, वंशीधर की भी नजर उससे मिल रही है और वंशीधर अपने मन में ही सोचने लगता है कि ये कैसी महिला है, देखने से तो ऊपर से अच्छी लग रही है लेकिन इसका आचरण अच्छा नहीं लग रहा है। अब तो ये वंशीधर की ये सोच है उस तरीके की। अब आगे क्या बात होती है, गाड़ी इलाहाबाद के पास पहुंचने को हुई। वंशीधर उस स्त्री को धीरज दिलाकर आकाश पाताल सोचने लगे, यदि तार में कोई खबर ना आई होगी तो दूसरी गाड़ी तक स्टेशन पर ही ठहरना पड़ेगा। वंशीधर पहले ही बोल दिया था कि क्यों इनको डरा रही हो, हम लोग हैं ही, आ, इनके पति नहीं पहुंचेंगे तो हम लोग कुछ देर तक स्टेशन देख पर इनका देखभाल करेंगे और नहीं होगा तो मैं पहुंचा भी दूंगा। लेकिन वंशीधर भी थोड़ा सा टेंशन में आता है, वो बोलता है कि अगर नहीं खबर आई होगी तो फिर क्या होगा, स्टेशन पर ही रहना पड़ेगा और जो उससे भी कोई नहीं आया तो क्या करूंगा। जो हो गाड़ी नैनी से छूट गई। अब साथ की उन अशिक्षित स्त्रियों ने फिर मुंह खोला, कह भैया जो केहू बिना टिकस के आवत होए तो ओकर का सजा होला। अरे ओका ई ना चाही, ओका ई नाही चाहत रहा कि मेहरारू के तो बैठा दिहलन और अपुआ तौन टिकस ले के चलल दिहलन। किसी किसी आदमी ने तो यहाँ तक दौड़ मारी कि रात को वंशीधर इनके जेवर छीन कर रफू चक्कर हो जाएंगे। अशिक्षित महिलाओं ने कहा कि अगर कोई टिकस नहीं लिया है तो उसको क्या सजा हो सकती है, ये वो इधर उधर, और कोई अपनी पत्नी को बैठाकर अपने दूसरी जगह चला गया फिर नहीं बैठा। और कुछ लोगों ने कहा कि ये जो वंशीधर है, ये जो महिला बैठी हुई है, जो कुछ पहनी हुई है, आ उसके जेवर को छीन कर रफू चक्कर हो जाएगा। अभी ये बहुत भलाई की बात कर रहा है लेकिन ये स्वभाव से चोर हो सकता है, ऐसा लोग उम्मीद करते हैं, मतलब अनुमान लगा रहे हैं। उस गाड़ी में एक लाठी वाला भी था। यहाँ पर देखिए लाठी वाले की भी एंट्री हो रही है। उसने खुल्लम खुल्ला कहा, कहा बाबूजी कुछ हमरो साझा। अब लाठी वाला है तो उसी तरीके से वो कह रहा है कि अगर आप छीनिएगा तो मेरा भी कुछ उसमें होगा। इसकी बात पर वंशीधर क्रोध से लाल हो गए। वंशीधर चूंकि इस तरीके के व्यक्ति नहीं है, उनके साथ खुद उनकी पत्नी है, वो ऐसी बातें कोई भी सुनेगा तो गुस्सा हो ही जाएगा। वंशीधर भी हो गए। उन्होंने इसे खूब धमकाया। उस समय तो वह चुप हो गया, पर यदि इलाहाबाद उतरता तो वंशीधर से बदला लिए बिना न रहता। वंशीधर इलाहाबाद में उतरे। अब ट्रेन की जो यात्रा थी काशी से शुरू हुई थी, इलाहाबाद आकर पूरी हो गई, सभी लोग उतर गए। एक बुढ़िया को भी वहां उतरना था। उससे उन्होंने कहा कि उनको भी अपने संग उतार लो। फिर उस बुढ़िया को उस स्त्री के पास बिठाकर आप जानकी को उतारने गए।
मतलब उस महिला की रक्षा करने के लिए एक बुढ़िया को भी पास में लगा दिया और फिर अपनी पत्नी को उतारने के लिए वंशीधर चले गए। जानकी से सब हाल कहने पर वह बोली, अरे जाने भी दो, किस बखेड़े में पड़े हो। जानकी से बा, पूरी बातें वंशीधर कहे कि एक महिला है, उसके साथ कोई नहीं है, अगर वो सुरक्षित अपने घर पहुंच जाते तो ठीक रहता। लेकिन जानकी इस बात में बहुत इंटरेस्ट नहीं ली और बोली कि किस बखेड़े में पड़े हो। पर वंशीधर ने न माना। जानकी को और उस भद्र महिला को एक ठिकाने बिठाकर आप स्टेशन मास्टर के पास गए। वंशीधर के जाते ही वह बुढ़िया, जिसे उन्होंने रखवाली के लिए रख छोड़ा था, किसी बहाने से भाग गई और बुढ़िया भी भाग गई। अब तो वंशीधर बड़े असमंजस में पड़े। टिकट के लिए बखेड़ा होगा क्योंकि वह स्त्री बेटिकट है। लौट कर आए तो किसी को न पाया। अरे ये सब कहाँ गए, यह कहकर चारों तरफ देखने लगे, कहीं पता नहीं। इस पर वंशीधर घबराए। आज कैसी बुरी साइत में घर से निकले कि एक के बाद दूसरी आफत में फंसते चले आ रहे हैं। पहली आफत तो उनको नवल किशोर नहीं मिला, दूसरी आफत कि जिस महिला की वो रक्षा करना चाह रहे थे और उम्मीद किए थे कि इसका पति इलाहाबाद में मिल जाएगा, अब वो भी नहीं दिखाई पड़ रहा और जिसको रक्षा इत्यादि करने के लिए लगाए थे वो सब भी गायब हो गए। इतने में अपने सामने उस दुलाई वाली को आते देखा। यहाँ पर देखिए टर्न ले रही कहानी। अभी ये सोच रहे हैं कि आज का मतलब कैसा दिन था, साई थी खराब थी, लेकिन सामने से उस दुलाई वाली को आते देखा। तू ही उन स्त्रियों को कहीं ले गई है? इतना कहा था कि दुलाई से मुंह खोलकर नवल किशोर खिलखिला उठे। वंशीधर उस दुलाई वाली औरत से कहते हैं कि तू ही उन स्त्रियों को कहीं ले गई है। इतना वो कहे ही कि दुलाई से मुंह खोलकर नवल किशोर खिलखिला उठे। जिस चीज को लेकर वंशीधर पहले पश्चाताप कर रहे थे, अपने साई पत्रा के बारे में बात कर रहे थे कि मेरा दिन खराब चल रहा है, अचानक नवल किशोर उस दुलाई वाली औरत के रूप में उस दुलाई से मुंह खोलकर खिलखिला उठते हैं और वंशीधर क्या करते हैं, अरे यह क्या, सब तुम्हारी ही करतूत है, अब मैं समझ गया कैसा गजब तुमने किया है, ऐसी हंसी मुझे नहीं अच्छी लगती, मालूम होता कि वह तुम्हारी ही बहू थी। अच्छा तो वे गई कहाँ? अब वंशीधर को भी पता चल गया और वंशीधर भी अपनी पत्नी से रिलेटेड यहाँ पर कुछ बातें कही कि जो तुम हंस रहे हो ये मुझे हंसी अच्छी नहीं लग रही है, तुम तो डर, डरा ही दिए। और बोल बोला कि लग रहा है कि जिस महिला के बारे में मैं सोच रहा था इसका पति नहीं है, और उसके पति तो तुम ही लग रहे हो, अच्छा वो गई कहाँ? वे लोग तो पालकी गाड़ी में बैठी हैं, तुम भी चलो। एक तरीके से सरप्राइज कहा जा सकता है अगर वर्तमान भाषा शैली के दृष्टिकोण से बोले तो।
नहीं, मैं सब हाल सुन लूंगा तब चलूंगा। हाँ, यह तो कहे तुम मिर्जापुर में कहाँ से आ निकले? मिर्जापुर नहीं, मैं तो कलकत्ते से, बल्कि मुगल सराय से तुम्हारे साथ चला आ रहा हूँ। तुम जब मुगल सराय में मेरे लिए चक्कर लगाते थे तब मैं डेढ़े दर्जे में ऊपर वाले बेंच पर लेटे तुम्हारा तमाशा देख रहा था। ये ये देखिए कैसी मित्रता है, परेशान करने वाली मित्रता है। फिर मिर्जापुर में जब तुम पेट के धंधे में लगे थे, मेरे तुम्हारे पास मैं तुम्हारे पास से निकल गया पर तुमने न देखा। मैं तुम्हारी गाड़ी में जा बैठा, सोचा कि तुम्हारे आने पर प्रकट होऊंगा, फिर थोड़ा और देख लें, करते करते यहाँ तक नौबत पहुंची। अच्छा अब चलो, जो हुआ उसे माफ करो। यह सुन वंशीधर प्रसन्न हो गए। दोनों मित्रों में बड़े प्रेम से बातचीत होने लगी। वंशीधर बोले, मेरे ऊपर जो कुछ बीती सो बीती, पर वह बेचारी जो तुम्हारे से गुणवान के संग पहली ही बार रेल से आ रही थी, बहुत तंग हुई, उसे तो तुमने नाहक रुलाया, बहुत ही डर गई, बहुत ही डर गई थी। तो वंशीधर यहाँ पर अपने मित्र से अपने मन की बात कह रहा है। करे फिर वो बोला, नहीं जी, डर किस बात का था, हम तुम दोनों गाड़ी में न थे। हाँ, पर यदि मैं स्टेशन मास्टर से इतला कर देता तो बखेड़ा खड़ा हो जाता ना। अरे तो क्या, मैं मर थोड़े ही गया था। चार हाथ की दुलाई की विसात ही कितनी। जो दुलाई ओढ़ा हुआ था, बोला कि उसकी विसात क्या है, ये सब आने ही नहीं देता। इसी तरह बातचीत करते करते दोनों गाड़ी के पास आए। देखा तो दोनों मित्र बधुओं में खूब हंसी हो रही है। जानकी कह रही थी, अरे तुम क्या जानो, इन लोगों की हंसी ऐसी ही होती है, हंसी में किसी के प्राण भी निकल जाएं तो भी इन्हें दया न आवे। खैर, दोनों मित्र अपनी अपनी घरवाली को लेकर राजी खुशी घर पहुंचे और मुझे भी उनकी यह राम कहानी लिखने से छुट्टी मिली। तो ये कहानी इसी से समाप्त हो जाती है। इस कहानी में पूरी भावनाओं को जोड़ने का प्रयास कहानीकार ने किया है। वंशीधर, नवल किशोर, जानकी देई, जानकी देई के मायको मायके को लेकर रेल में जो भी यात्रीगण हैं, पूरा ये यहाँ पर परिवेश पूरा कहानी में बनाया गया। और इस कहानी के माध्यम से मित्रता कैसी होती है उसको भी दिखाने का प्रयास यहाँ पर कहानीकार ने किया है। और शुरुआती दौर की कहानी है तो थोड़े से इसके वाक्य विन्यास में अभी कई बार वाक्य लंबे लंबे से आ गए हैं, कई बार शब्दों का भी हेर फेर हुआ है। तो उम्मीद है कि इस कहानी को आप अच्छे से समझ गए होंगे। इस कहानी के पाठ से आपके दिमाग में पूरी विषय वस्तु बैठ गई होगी, पात्रों का नाम भी दिमाग में बैठ गया होगा और जो भी घटनाएं घटी थी वो सभी बैठ गई होंगी। तो आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।